आज की इस एपिसोड में डिस्कस करेंगे अडानी पावर स्टॉक के बारे में। अडानी पावर को डिस्कस करने का मुख्य कारण ये है कि जिस प्रकार से एक बड़ी रैली इस स्टॉक में देखा, उसी प्रकार से अगेन देखेंगे तो एक ऐसे सपोर्ट और रेजिस्टेंस के बीच में कंसोलिडेट कर रहा है कि बहुत सारे लोग कंफ्यूज हो रहे हैं किस समय इस स्टॉक को बाइंग करना चाहिए या फिर करना चाहिए इग्नोर। तो इस स्टॉक के ट्रेंड को डिस्कस करें। इससे पहले I hope कि आपने चैनल को सब्सक्राइब कर लिया है, दोस्तों के साथ शेयर करें और इसके साथ ही जो प्रीमियम टेलीग्राम है उसको भी ज्वाइन कर लेंगे ताकि सभी अपडेट्स आप तक बिल्कुल फ्री में आते हुए दिखेगा। अडानी में इस समय जो सबसे बड़ी न्यूज़ चल रही है वो फंड रेज को लेकर के ही चल रही है। जितना मैक्सिमम कैपेबिलिटी है अडानी उसको यूटिलाइज करना चाह रही है और उन सभी यूटिलाइजेशन को लेकर के देखें तो एक बड़े फंड लगभग 50,000 करोड़ के आसपास तक के रेज किए जाएंगे। यहाँ देखें तो इंडिविजुअल कुछ भी न्यूज़ नहीं है। यहाँ देखें, यहाँ भी आपको फंड रेज को लेकर के ही न्यूज़ दिख रही है जो कि हमने कहा। और लगभग यहाँ देखेंगे तो थ्री बिलियन डॉलर जो कि लगभग देखें तो 300 करोड़ को 80 से कर देंगे तो लगभग 25,000, 26,000 करोड़ के आसपास का फंड रेज कर रही है। ऑलरेडी 2150 करोड़ के आसपास का हमने फंड रेज करते हुए देखा। तो आप ऐसा समझिए कि 60,000 करोड़ तक का फंड ओवरऑल अडानी के अंदर रेज होते हुए दिख सकता है। डिलीवरी अभी भी देखेंगे तो बेहतर ही है। टेक्निकल ट्रेंड पॉजिटिव के बाद थोड़ा बहुत यहाँ एक निगेटिव ट्रेंड दिख रहा है, लेकिन मुझे क्या लगता है कि 240 और 220 का जोन एक एकुमुलेशन जोन है। यहाँ धीरे धीरे स्टॉक को एकुमुलेट करें और एक बड़ा ट्रेंड 320, 390 और 500 के ये तीन लेवल आपको ऊपर के साइड इजीली दिख।